असलाम अलेकम हमें क्याता हूं सब्सक्राइब करें आज जिस प्रोड़क का रिव्यू और इसमें किस तरह हवा पर जाती है वह मैं आपके लिए लेकर आएंगों यह है इसमें के इन चैज से लेकर बड़े कि मेरे पाख वो है चोटा वाला तकरिपर दो फिट का है इसका साइज भी लिखा हुआ गार वाकि इसी एज भी मेंचन है वन से लेकि थ्री यूर्स तक बच्चों के लिए इंटेक्स का है रौंड इसमें शेप में है यह और मल्टी कलर्स में हैं बागी चले वीडियो का आगे बढ़ाते हैं और इसके अंदर देखते हैं कि हवा किस्तना भरी जाती है पहले तो आपके पास यह एक मैनुवल पॉम्प होना चाहिए यह फिर लेक्रिक पॉम्प होना चाहिए दोनों में से कोई भी पॉम्प आपके पास स्कूल नहीं पॉम्प है कि अंधिक्स की अब इसमें वांदिंग वगड़ा लिखें ऑच्छा इसमें थ्री स्टैप्स तो सबसे पहले उपर ओले थी लेश नहीं में तेनों मैं आप देख सकते हैं ये पहला नोजल है पिंक येलों नॉजल नॉजल a Black लंदा ऑच्छा थोड़ी से मेहनत उता इसके अधर लिए मेने इसको रख लिया है नीचे ताके इसमें इसी ली हवा बर सकूँ ये देखें आप देख सकते हैं कि आपने इसको यहां से पगड़ना है और इसको थोड़ी जिहनत का काम है लेकिन इजी लिखना हो बढ़ जाए हुआ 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 हु अञेखग और नहीं कोर्स काषिए एको जाने को बदाएगे हैँ कि अच्छा इनकी मूजल्स जो है आप आद के बंद करते जाएं और हावा भर जाए तो इसे फॉरन तो इनमें से हावा नहीं निकलती लेकिन यह है कि आप इनको बंद कर देंगे तो जादा अच्छ है कि अच्छ है कि अच्छ आप ने को की अच्छ है कि अच्छ आप इसे फॉर्थ यह है जो कि यह इसकी बेस है इसमें भी एर भरी जाएगी तो जनाव आपने पूरी वीडियो देखी होगी तो मेरा फाइनल रिव्यू यह है कि आप लोग राय मेरबानी जो है एलेक्ट्रिक पॉम्प ले लें क्योंकि मैनुल पॉम्प से अगर इसमें आप हवा बरेंगे तो आपके बिल्कुल एंड जब हवा भर जाएगी तो आपके हालत बहुत खराब हो जाएगी मैनुल पॉम्प से हवा बनना बहुत मुश्किल है शुक्रिया क्या है